नमस्कार दोस्तों कैसे हैं आप लोग आशा करती हूं कि आप सब अपना ध्यान रख रहे होंगे और अपने घर पर होंगे सुरक्षित होंगे आज की वीडियो में मैं आपके लिए लेकर आए हूँ हूँ तो दोस्तों रिसेंटली मैंने नामशी डाट कॉम से कुछ प्रोड पर्चेस किया है अगर आपको जानना है कि कौन से में कपरक्स मैंने पर्चेस किया है देन लेट्स गेट स्टार्टरड हूँ है तो सबसे पहले हम बात करते हैं इस लिप्स्टिक की यह है एनिक्स कॉस्मेटिक्स की माट निप्स्टिक इन शेर्ड हनीमून यह पर्फेक्ट नूट शेर्ड है बहुत ही अच्छा लगा मुझे यह शेर्ड नेक्स प्रोड़क्स भी निक्स का ही है तो यह है निक्स का लिक्विटleist्ट्टिक इनदर शेर्ड टी इन कुकीज तो स्वेर्ड लिप्स्टिक्स जो है मुझे बहुत लग deba अच्छी लगती यह निक्स और इसलिए मैंने अपने collection में इस shade को add किया है ये बहुती प्यारा summery shade है इस प्रोडक्स वेटन वाइल के हैं तो यह है वेटन वाइल का loose highlighter duo और हमें इसमें दो different shades मिल रहे हैं काफी popular है यह प्रोड़क्ट यह दोनों प्रोड़क्ट्स Brettman X Wet n Wild के Jungle Rock Collection का हिस्सा है और मेरे पास और इस collection से एक सेटिंग स्प्रे है और मैंने सोचा क्यों ना मैं Jungle Rock Collection से यह दोनों प्रोड़क्ट्स भी पर्चेस करूँ जब से Brettman Rock X Wet n Wild Collection रिलीज हुआ था मेरा तब से मन था कि मैं इस eyeshadow palette को पर्चेस करूँ क्यों कि online देखने पर मुझे यह palette जो है काफी attractive लग रहा था और इसकी quality भी अच्छी लग रही थी मैंने online देखा था कि यह shadows कैसे दिखते हैं और मैं बस यही सोच रही थी कि काश मेरे पास यह palette होता तो आज बू दिन आ गया है that I am having this palette और मुझे बहुत ही अच्छा लगा इसका color story in real life also बहुत अच्छा दिख रहा है इसका जो shade range है बहुत ही अच्छा है और I am really excited to use this palette नेक्स प्रोड़क्ट है L'Oreal का Matte Signature eyeliner in the shade blue यह काफी अच्छा प्रोड़क्ट है और यहाँ पर at least काफी महंगा मिलता है और चुकि मुझे यह sale पर मिल गया इसलिए मैंने से परचेस किया मेरे पास और इस range से एक और eyeliner है जो कि है एक white liner which is in the shade snow I absolutely love that liner और इसलिए मैंने सोचा कि चलो इस वाले liner को भी परचेस करते हैं क्योंकि यह मुझे sale पर मिल गया प्लस यह जो snow वाला जो shade है वो काफी अच्छा shade है pigmented है और उसका formula बहुत अच्छा लगता है मुझे online देखने पर यह काफी vibrant blue लग रहा था इसलिए मैंने इस shade को पिक किया next up हम बात करते हैं NYX की suede bullet lipstick की तो मेरे पास और रड़ी तीन डिफरेंट shades है इस range से और मैंने इस particular shade को add किया है अपने collection में काफी प्यारा shade है और यह peachy nude shade है तो यह lipstick है in the shade rose the day और काफी प्यारा everyday sort of nude shade है आप इसे हर दिन use कर सकते हैं NYX की suede lipsticks जो हैं वो बहुत ही अच्छी होती है चाहे वो liquid lipsticks हो suede range से या फिर bullet lipsticks हो बहुत ही अच्छा formula है in bullet lipsticks का creamy texture है और बहुत ही अच्छे से यह अपने lips पर बैठती है काफी pigmented है और comfortable feel होती है इसलिए मुझे suede lipsticks जो है वो बहुत ही अच्छी लगती है NYX की नेक्स्ट अप है L'Oreal की कलर रिच अर्ट्रा मैट lipstick in the shade No Lies यह बहुत ही प्यारा shade है और अगर आपको peachy nudes या brown nudes पसंद नहीं है तो आप इस तरह के shade को try का सकते हैं क्योंकि यह जो shade होते हैं यह हमारी medium skin tones को suit करेंगे और यह बहुत ही प्यार रगेगा lips पर नेक्स्ट अप है NYX का mineral matte finishing loose powder in the shade medium dark यह काफी अच्छा लगा मुझे देखने पर packaging काफी sturdy है और travel friendly है जादा बलकि नहीं लग रहा है और मेरे पास NYX का matte foundation है और मेरे सोचा की इस product को try किया जाए नेक्स्ट अप है NYX की creamy lipsticks यह है minimalism shade और यह है B52 मुझे दोनों ही shades बहुत अच्छे लगे जब मैंने online in shades को देखा तो I was sure कि यह shades मुझे चाहिए क्योंकि यह बहुत ही प्यारे shades लगे मुझे और जब मैंने सामने भी देख रही हूँ तो यह shades बहुत ही प्यारे है और wearable shades है मेरे पास already NYX की creamy lipsticks है एक pink में है एक red में है और मैंने सोचा कि क्यों ना यह shades मैं purchase करूं क्योंकि यह lipsticks बहुत ही अच्छी लगती है मुझे इनका formula बहुत ही creamy है satin finish है और comfortable फील होती है यह lips पर इसलिए मैंने यह दो shades purchase किया है last but not the least हम बात करेंगे Maybelline के lip products की तो यह है Maybelline का lipstick in the shade toasted brown अगर आप मेरी वीडियो को regularly देखते हैं तो आपको पता होगा कि मुझे brown lipsticks कितनी जादा पसंद है और मुझे online यह shade बहुत ही जादा प्यारा लग रहा था और इसलिए मैंने इस shade को purchase किया है यह एक true brown shade है और मुझे यह बहुत ही जादा प्यारा लगा क्योंकि इसकी finish है वो saturn finish है और यह बहुत अच्छी लग रही थी मुझे swatch करने पर last but not the least यह है lip crayons यह है Maybelline के superstay ink crayons in three different shades तो मैंने और दो different shades purchase किये हुए थे और मैंने अपने collection में यह तीनों shades add किये हैं पहला है enjoy the view दूसरा है accept or dare और तीसरा है trust your gut enjoy the view एक muted peach shade है जो की Indian skin tones को suit करेगा और मुझे ऐसे shades बहुत जादा प्यारे लगते हैं इसलिए मैंने इसको अपने collection में add किया है trust your gut एक nude brown shade है जो की fair skin tones के लिए तो nude lipstick जैसा act करेगा पर medium skin tones को यह wash out कर सकता है तो better होगा कि आप deep brown liner को apply करें अपनी lips पर और उसके बाल इस lip crayon को apply करें तो यह shade जो है वो अच्छा लगेगा और flattering लगेगा acceptor dare एक बहुत ही जाधा bold shade है यह very pink shade हर skin tone को suit करेगा मुझे यह shade बहुत ही जाधा अच्छा लगा प्लास इसका जो finish है वो matte finish है जो की comfortable peel होता है lips पर और मैं इस shade से काफी खुश हूँ तो दोस्तों यह थी आज की वीडियो आशा करती हूँ कि आपको यह वीडियो अच्छी लगी होगी अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी है तो इस वीडियो को like करें मेरे चानल को subscribe करें bell button पक्लिक करें ताकि जब भी नई वीडियो को मैं upload करूँ तो आपको notification मिल जा साथ मैं इस वीडियो को खतम करती हूँ आशा करती हूँ कि आप सब अपना ध्यान रखेंगे मैं जल ही मिलती हूँ अपनी अगली वीडियो में टिक केर बाई बाई